गाउं मोहमद पूर अहीर में एक पशु पालक की गाए में लंपी वाइरस का संक्रमन पाया गया है इसके बाद पशु चिक्सवे भाग ने गाउं में 5 किलो मीटर के दायरे को एपी सेंटर बना दिया गया है एपी सेंटर बाले गाउं के गाउं के गौवंश को अब दूसरी जगर नहीं ले जाया सकता साथी यहां के जानवरों को पशु हाटवाग खरी विक्री पर पूरी तरह से रोख है इसके साथ ही 500 मीटर के दायरे में पढ़ने वाले सभी गाउं में पशु को टीक करना पशु चिक्त सवे भाग करा रहा है ताकि गाउं से संक्रमन किसी दूसरे स्थान पर नहीं पहुँ सके शुकोहवा तैसिल के गाउं में लंपी वाइरस ने दस्तक दे दी है जिससे पशु पालकों में हरकम बच गया है हाला कि पशु चिक्त सवे भाग गाउंगों जाकर जानवरों को वैक्सिनेशन कर रहा है जिससे लंपी वाइरस के संक्रमन को काबू में लाया जा सके गाउं मोहबतपूर अहीर में एक पशू पालक की गाए में लंपी वाइरस का संक्रवन पाया गया है जिसके बाद पशू चिकत्सक विवाग ने गाउं में 5 किलो मीटर के दायरे में एपी सेंटर बना दिया है एपी सेंटर वाले गाउं के गौवंच को अब दूसरी जगे नहीं ले जाया जा सकता साथी यहां के जानवरों को पशू हाट वा खरीद विक्री पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है साथी 500 मीटर के डायरे में पढ़ने वाले सभी गाउं में पशू को टीका करन कर पशू चिक्सा विवाग की ओर से किया जा रहा है ताकि गाउं से यह संक्रमन किसी दूसरे स्थान पर ना बहुंच सके पशू चिक्सक ने बताया कि इस बिमारी से पशू पालकों को घबराने की बात नहीं है यह बिमारी दूसरे प्रांतों से आई है जिसमें पशू को दो से तीन दिन उखार आता है साथी घुटनों में दर्द रहता है यही इसके प्रमुख लक्षन है इसके साथ ही पशू के शरी पर छोटी छोटी गाटे उभरने लगती है यही इस बिमारी के प्रमुख लक्षन होते हैं इससे बचाव के लिए इन दिनों गाओं में पांसो मीटर के दायरे में पशू चिकित्सा अधिकारी अरुन कुमार पहुँचकर पशू का टीका करन कर रहें टीका करन से पशू में एंटी बॉडिस डवलप होती हैं जिससे बिमारी का संक्रमन को रोकने में मदद मिलती है